हाँ तो प्यारे बच्चों, आज की वीडियो में हम श्रवण कौशल करेंगे, अर्थात CTET में श्रवण कौशल या सुनना कौशल जो पैडागोजी का हिस्सा है उसे अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं, देखने को मिलते हैं। तो देखिएगा श्रवण कौशल क्या है। तो प्यारे बच्चों, श्रवण कौशल या सुनना कौशल सामान्य रूप से कानों द्वारा ध्वनि को ग्रहण करना तथा मस्तिष्क द्वारा अनुभूति करने को सुनना अथवा श्रवण कौशल कहा जाता है। भाषा के संदर्भ में सुनने का अर्थ होता है मौखिक भाषा के माध्यम से अभिव्यक्त भाव या विचारों को सुनकर समझना और स्मरण करना। यह एक एक कहावत है, अच्छा वक्ता बनने के लिए अच्छा श्रोता बनना आवश्यक है। तो भाषा का ध्वनियों, व्यंजन गुच्छों, शब्दों आदि को सुनते सुनते छात्र उसका मौन अनुकरण करने लगता है और यह मौन अनुकरण ही बाद में मौखिक अभिव्यक्ति के रूप में प्रकट होता है। कोई भी छात्र किसी शब्द, वाक्य आदि को जितना अधिक सुनेगा उसकी बोध क्षमता उतनी ही अधिक विकसित होगी। तो प्यारे बच्चों, कहने का मतलब ये है कि अगर हम सुन सुनना या श्रवण कौशल की बात करते हैं तो सुनना या जो श्रवण कौशल है ये बच्चे को क्यों कराया जाता? सबसे पहले तो सुनना या श्रवण कौशल है क्या? सुनना या श्रवण कौशल, बच्चा या कोई भी व्यक्ति जिन ध्वनियों को सुनता है, जो भी ध्वनि है, चाहे वो ध्वनि बेटा वर्ण हो, शब्द हो या वाक्य हो, कोई भी हो, जिनको वो सुनता है अपने कान के द्वारा सुनता है और फिर कान दिमाग को बताता है कि ये ध्वनि आई है, आप जरा बताना ये क्या है। देखिएगा एक बार ध्यान से, श्रवण कौशल में क्या है, कान का काम है सुनना, सुनकर उस ध्वनि को दिमाग तक पहुंचाता है कान। कान सुनकर उस ध्वनि को दिमाग तक तक पहुंचाता है, मस्तिष्क तक पहुंचाता है। तो बेटा वो उसको हम सुनना या श्रवण कौशल कहते हैं या कहा जाता है। देखिएगा बेटे, कान का काम सुनना है और दिमाग का काम समझना है कि उसने क्या बोला है। इसलिए कई बार CTET में पूछा जाता है कि कौन कौन सी श्रवण इंद्रियां हैं, तो वहां केवल कान ना होके कान के साथ मस्तिष्क भी आता है। वो मस्तिष्क इसीलिए आता है क्योंकि कान का काम सुनना है और मस्तिष्क का काम समझना है कि वो ध्वनि क्या है। तो देखिएगा CTET में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं श्रवण कौशल से। अब देखिए श्रवण कौशल की विशेषताएं हैं, अर्थात श्रवण कौशल की क्या क्या विशेषताएं हैं। तो श्रवण कौशल की सामान्य विशेषताएं हैं। श्रवण कौशल भाषा सीखने का प्रथम तरीका है। देखिएगा प्यारे बच्चों, अच्छी बात कही है कि जो श्रवण कौशल है वो भाषा सीखने का प्रथम तरीका है। तो भाषा जो कौशल होते हैं, जरा ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे हम। भाषा जो कौशल होते हैं, सबसे पहले तो आप ये देखें कि ये भाषा कौशल लिखा गया तो इसी के आगे होता है सुनना, बोलना, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। ये चार कौशल हैं और इन चारों के आगे कौशल लगाते हैं हम। कौशल क्यों लगता है? जैसे सुनना कौशल, बोलना कौशल। तो कौशल का मतलब क्या है? कौशल का मतलब है सीखने का तरीका, सीखने का तरीका। देखिए प्यारे बच्चे, कोई भी बच्चा भाषा सीखता है तो कोई भी भाषा है, चाहे वो हिंदी है, इंग्लिश है, संस्कृत है, कोई भी भाषा है, उस भाषा को सीखने का तरीका, अर्थात उस भाषा को बच्चा सुनकर सीखेगा, बोलकर सीखेगा, पढ़कर सीखेगा और लिखकर सीखेगा। तो बेटे भाषा सीखने के ये चार तरीके हैं, सुनकर, बोलकर, पढ़कर और लिखकर। इसलिए जो सुनना है उसको पहला या प्रथम कौशल कहा जाता है, बोलना है उसको दूसरा या द्वितीय कौशल कहा जाता है, पढ़ना है उसको तीसरा या तृतीय कौशल कहा जाता है और लिखने को चतुर्थ या चौथा कौशल कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये कई बार पेपर में पूछा जाता है कि भाषा के कौन कौन से कौशल हैं और इन कौशल को क्रम से लगाइए। तो बेटा जो सुनना कौशल है वो पहले नंबर पे आएगा, फिर बोलना, फिर पढ़ना, फिर लिखना। तो ये कहा जैसे पॉइंट था श्रवण कौशल की विशेषताओं में कि श्रवण कौशल भाषा सीखने का प्रथम तरीका है कि सबसे पहले बच्चा सुनता है और वो मां के गर्भ में ही सुनना शुरू कर देता है। अभिमन्यु इसका उदाहरण है। तो देखिए बेटे, अगली विशेषता है श्रवण कौशल सभी कौशलों का आधार है। आधार का मतलब होता है बेटे बेस, आधार का मतलब होता है बेस, अर्थात यूं कह रहे हैं जो कौशल है सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, इन सभी का आधार या बेस कौशल जो है वो श्रवण कौशल है। इसी के आधार पे वो आगे सारे के सारे कौशल चलेंगे, क्योंकि बेटे ऐसा माना जाता है जो बच्चा सुन नहीं सकता वो बोल नहीं सकता। जिस तरह से एक एग्जाम्पल है जंगल बुक, आपने सुना होगा, वो मोगली जो है उसको भेड़िया उठा के ले गए थे और उन जंगल में रहा, इसलिए वो उन्होंने उसको कभी मनुष्य की वाणी सुनने को नहीं मिली तो वो बोल नहीं पाया। तो बेटा इसीलिए सभी भाषाओं का जो आधार कौशल है, सभी भाषाओं भाषा कौशलों का, वो श्रवण कौशल ही है। अगर कोई बच्चा बचपन से सुन नहीं पाता तो वह बोल भी नहीं पाता। बिल्कुल ठीक बात है भाई। श्रवण कौशल के बिना बच्चे का भाषा ज्ञान शून्य है। जब तक वो सुनेगा नहीं तो बेटा उसका भाषा ज्ञान जीरो रहता है। श्रवण कौशल से बच्चा ग्रहण करता है, यह गायात्मक कौशल है। तो देखिए बेटे हमारे चार कौशल हैं और चार कौशल में पहला है सुनना, दूसरा है बोलना, तीसरा है प्यारे बच्चे पढ़ना और चौथा कौशल है लिखना। तो ध्यान रहे, सुनना और पढ़ना अर्थात पहला और जो तीसरा कौशल है बेटा, इनसे बच्चा सीखता है, अर्थात इनसे बच्चा ग्रहण करता है, इसलिए गाह्यात्मक कौशल है। ये गाह्यात्मक कौशल है, बच्चा इनसे ग्रहण करता है। उसके बाद दो कौशल है बेटा, बोलना और लिखना, अर्थात नंबर दो और नंबर चार, बोलना और लिखना, तो इनसे बच्चा अभिव्यक्त करता है। तो प्यारे बच्चों ये अभिव्यक्तात्मक कौशल है। इस चीज का हमें ध्यान रखना। कई बार पूछा जाता है कि भाषा के कौन से कौशल गाह्यात्मक हैं और कौन से कौशल अभिव्यक्तात्मक हैं। तो बेटा ये दो कौशल हैं, सुनना और पढ़ना, जिनसे बच्चा सीखता है या ग्रहण करता है तो ये गाह्यात्मक कौशल हैं। बोलना और लिखना, इनसे बच्चा प्रेजेंट करता है तो ये अभिव्यक्तात्मक कौशल है। यही था पॉइंट। पॉइंट का क्या कह रहा है देखिएगा जरा। पॉइंट कह रहा था बेटे श्रवण कौशल, ये श्रवण कौशल से बच्चा ग्रहण करता है, अतः यह गायात्मक कौशल है। इसमें श्रवण इंद्रिया तथा मस्तिष्क के बीच संतुलन रहता है। देखिएगा प्यारे बच्चों, जैसे ये चारों कौशल हैं हमारे, तो दो कौशल हमारे गायात्मक हैं, दो अभिव्यक्तात्मक हैं। लेकिन एक बात ध्यान से, ये जो चारों कौशल हैं, इन चारों कौशल में मस्तिष्क जो है, कई बार पेपर में आया बेटा, ये मस्तिष्क जो है वो कॉमन है, अर्थात अर्थात चारों कौशल में मस्तिष्क आएगा। सुनना है उसमें बेटे मस्तिष्क और कान के बीच संतुलन रहता है, मस्तिष्क और कान के बीच संतुलन रहता है। बोलना जो कौशल है उसमें मस्तिष्क और मुंह के बीच संतुलन रहता है भाई, बोलने में मस्तिष्क और मुंह के बीच। पढ़ने में बेटे मस्तिष्क और आंखों के बीच संतुलन रहता है। पढ़ने में मस्तिष्क और आंखों के बीच, और बेटा लिखने में मस्तिष्क और हाथ के बीच संतुलन रहता है। तो कई बार पूछा जाता है कि भी बोलना जो कौशल है उसमें किस किस के बीच संतुलन रहता है, तो बेटा मस्तिष्क सभी में कॉमन आएगा, चारों में है मस्तिष्क। और बात आती है श्रवण कौशल में, तो बेटा मस्तिष्क और कान के बीच, वाचन कौशल में मस्तिष्क और मुंह के बीच, पठन कौशल में मस्तिष्क और आंख के बीच, लेखन कौशल में बेटा मस्तिष्क और हाथ के बीच। तो प्यारे बच्चों, आगे आगे का जो श्रवण कौशल है वो हम अगली वीडियो में करेंगे, तो आप उस वीडियो का वेट कीजिएगा। धन्यवाद।